हाय, Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। एक मुट्ठी पुदीना, एक मुट्ठी धनिया और एक हरी मिर्च को मैं तोड़ के दूँगी। तीखा आप पसंद करते हो तो ठीक है, नहीं तो आप मिर्च के बिना भी ये छाछ बना सकते हो। देखिए, अब 300 ग्राम दही दे दूँगी। दही मैंने घर में जमाया है, घर में कैसे दही जमाते हैं वो मेरे चैनल में है, आप चाहे तो देख सकते हो। हाफ़ चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, हाफ़ चम्मच काली नमक, हाफ़ चम्मच व्हाइट नमक देके अब इसको पहले मैं पीस लूँगी, क्योंकि पुदीना है ना, पानी देने से पुदीना पीसेगा नहीं, पहले इसको पीस लेना है। उसके बाद कुछ बर्फ़ दे दूँगी, ठंडा ठंडा पीना है। अब ठंडा पानी देके फिर से मैं और एक बार को पीस लूँगी। देखिए कितना अच्छी आसानी से छाछ घर में ही बन जाता है। और देखिए अच्छे से पीस लेना है। पीसने के बाद अब मैं एक प्लेट में हाफ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ चम्मच नमक देके इसको मिक्स कर लूँगी। मिक्स कर लेने के बाद अब जो गिलास है ना, गिलास के चारों तरफ़ मैं नींबू का जूस इसमें लगा दूँगी। देखिए ऐसे करके रगड़ के लगा देना है। इससे क्या होगा, अच्छा दिखेगा भी और मुँह में लगेगा ना, बहुत अच्छा खाने में टेस्टी लगता है। अब इसको घुमाते हुए चारों तरफ़ से इसके कोट कर लूँगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। देखिए ऐसे एक दूसरे गिलास को भी कर लूँगी। और गर्मियों में आप छाछ ज़रूर पीजिए, इससे क्या होगा, बहुत गर्मी पड़ा है ना, बहुत सारा पसीना निकल जाता है, शरीर हम लोग का कमज़ोर हो जाता है, तो इसमें छाछ पीने से एनर्जेटिक बना रहता है शरीर। देखिए इसे दे दूँगी कि एकदम सिंपल, कोई झमेला नहीं है। और आप सुबह शाम एक गिलास करके ज़रूर खाइए, गर्मियों से राहत देने वाली ये छाछ बनता है। और दही भी घर में ही जमाया हुआ है, बाहर से लाने का भी झंझट नहीं है। और यदि आप नहीं बनाना चाहते हैं दही तो आप बाजार से खरीद लीजिए। देखिए हो गया। अब ऊपर से मैं इसमें जीरा पाउडर, जो भुना हुआ जीरा पाउडर था ना, उसको दे दूँगी। ऐसे दे देना है। और दे के ऊपर से मैं एक पुदीना दे दूँगी। देखिए कितना अच्छा बन गया ना। मेरी वीडियो देखने के लिए thank you.